आज हम सीखेंगे नमबर फोर को हमें क्या करना है फाइंड आउट करना है ठीके मैंने क्या किया है यहाँ पे अलग-अलग सब नमबर्स लिख दिया है उसके अंदर नमबर फोर लिखा हुआ है जीज को हमें क्या करना है दूना है और उसके उपर सर्कल बनाना है जैसे 1,2,3 किया था ना हमने वैसे ही चलिए तो नमबर फोर कहाँ पे लिखा हुआ है देखिए यह क्या है नमबर तू यह नमबर सिट्स यह है नमबर फोर तो उसके उपर बनाएंगे सर्कल नमबर फोर बनता है कैसे? स्टैंडिंग लाइन, स्लीपिंग लाइन, स्टैंडिंग लाइन तो क्या बन जाएगा नमबर फोर? चले, अब ही सेगे लाइन में देखते है नमबर फोर कहाँ पे लिखा है, ओके? येस, चले देखते हैं बोले कौन सा होगा? येस, ये है नमबर फोर ये कौन सा नमबर है? ये नमबर सैवन है, क्या है नमबर सैवन? फिर ये कौन सा नमबर है? नमबर फ्री ओके? चले उसके पात और एक लाइन है, उसके अंदर देखते हैं, नमबर फोर कहाँ पे लिखा है येस, यहाँ पर लिख्था है नमबर four, तो उसके उपर क्या करेंगी हम? Circle बनाएंगी, देखे, यहाँ पर मैंने Circle बना लिया उसके बाद और कहीं पर भी four बाखी रहाइगो क्या हम आम बहुना लिख्था? देखे, येस यहाँ पर four था तो फिर ये कौन सा नंबर तो ये है नंबर एट, कौन सा नंबर है नंबर एट, ठीक है, तो आज क्या किया हमने नंबर फोर को find out किया, क्या किया, नंबर फोर को find out किया, यानि कि नंबर फोर को हमने डून लिया, है ना, ओके, तो नंबर फोर कैसे लिखते हैं याद रहे गय Standing line, slipping line, standing line तो बन जाएगा number 4 ओके चलिए तो फिर अभी fingers से count करेंगे Show my fingers Yes, चलिए count करेंगे 1, 2, 3, 4 कितनी fingers हो गई हमारी? 4 fingers चलिए फिर से count कीजिए 1, 2, 3, 4 तो क्या बन गया हमारा number 4? ठीके? तो आपको क्या करना है? गर पर ये activity करना है ओके? अलग-अलग सब numbers लिखना है उसके अंदर number 4 को लिखना है तो फिर उसको find out करना है ओके? चलिए बाई-बाई बाई-बाई